हेलो सभी को नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो हमारा जो टॉपिक है वो कौन सा चल रहा है, हम कर रहे हैं बीएड। हम क्या कर रहे हैं भाई, देखो एक बार, एक मिनट भाई, थोड़ा सा इसको सेट कर ले। हम लोग कर रहे हैं बीएड फर्स्ट ईयर की, बीएड फर्स्ट ईयर का पहला पेपर। कौन सा paper? Paper one. BEd BEd first year का पेपर वन। और इसकी यूनिट कौन सी चल रही है हमारी? यूनिट चल रही है हमारी थर्ड। यूनिट चल रही है हमारी थर्ड। अब थर्ड यूनिट का मैं आज आपको एक क्वेश्चन करवाऊंगी, उसके बाद दो और होंगे, फिर हम फोर्थ पर आ जाएंगे। यानी कि थर्ड जो यूनिट है ना वो आपकी अब समाप्त होने वाली है। उसके अंदर ज़्यादा लेक्चर का काम नहीं रहा, बस तीन ही टॉपिक रहते हैं। एक तो मैं आपको अभी करवा दूंगी और दो फिर हम और कर लेंगे। तो देखो ये जो आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या होगा, एक मिनट। आज हम करेंगे कि जो वे संज्ञानवादी थे, जो क्या थे, संज्ञानवादी थे, आज हम उनकी बात करेंगे। अब तक हम किसकी बात कर रहे थे? व्यवहारवादियों की। अब तक हम व्यवहारवादियों की बात कर रहे थे भाई, ठीक है ना। अब बात किसकी करेंगे? संज्ञानवादियों की। व्यवहारवाद के अंदर हमने बात किसकी की? थोरनडाइक की की। किसकी की भाई? थोरनडाइक की की। उसके बाद किसकी बात की हमने? पावलोव की। थोरनडाइक के बाद बात की पावलोव की। उसके बाद की भाई स्किनर की बात, हमने स्किनर की बात की। तो इन तीनों के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, जो तीनों व्यवहारवादी थे, थोरनडाइक, पावलोव और स्किनर। मतलब व्यवहारवाद क्या मानता है, मैंने आपको वैसे तो पहले भी ये बात बताई है, लेकिन आज फिर क्लियर कर लेते हैं। व्यवहारवाद ये मानता है कि भाई जो काम है हम कैसे सीखते हैं, अपने हाथों पैरों की मदद से सीखते हैं। ज़्यादातर काम हम लोग कैसे सीखते हैं, अपने हाथों और पैरों की मदद से सीखते हैं, क्रियाएं करते हैं हाथों से और पैरों से और काम को सीखते हैं। लेकिन जो संज्ञानवादी होते हैं ना, संज्ञान, संज्ञान का मतलब क्या होता है, बुद्धि। और संज्ञानवादी इससे विपरीत बात मानते हैं। संज्ञानवादी कहते हैं कि जो हम काम सीखते हैं वो ज़्यादातर हम अपने हाथों पैरों की मदद से नहीं, अपितु तो बुद्धि से सीखते हैं। संज्ञानवादियों का मानना है कि जो भी हमारे सामने सिचुएशन होती है, चाहे कोई भी परिस्थिति क्यों ना हो, उस परिस्थिति को पहले हम बहुत डीपली देखते हैं। उसको क्या देखते हैं? बहुत डीपली देखते हैं, उसको ध्यान से देखते हैं। और उसको ध्यान से देखने के बाद अचानक हमारे अंदर क्या है, उस समस्या के प्रति सूझ उत्पन्न होती है।
उस समस्या के प्रति क्या उत्पन्न होती है? सूझ, यानी कि अचानक सूझ, अचानक हमें उसका हल मिल जाता है। और जब अब उसके हल मिल जाता है तो हम उस समस्या को सोल्व कर लेते हैं। ये कहते हैं, संज्ञानवादियों का मानना है कि प्रत्येक काम, यानी कि हर एक काम केवल हाथों पैरों के मारने से या उछल कूद करने से नहीं होता भाई। ज्यादातर काम कैसे होता है? जब हम अपने बुद्धि का इस्तेमाल करते हैं, बुद्धि का यूज करते हैं। जैसे हमारी बुद्धि के अंदर अचानक विचार उत्पन्न होता है ना, वैसा ही हम लोग सीख जाते हैं। यानी कि हमेशा उछल कूद करने की, हाथ हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं है भाई। ऐसा किसका मानना है? ऐसा मानना है किसका? संज्ञानवादियों का। ठीक है, तो आज हम इन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो पहले हम किसके बारे में पढ़ेंगे? कोहलर के बारे में। किसके बारे में? कोहलर के बारे में हम लोग पढ़ेंगे भी। ठीक है, तो देखो ये जो संज्ञानवादी है, ये गेस्टाल्ट, ये गेस्टाल्टिज्म कहलाया, ये संज्ञानवाद। जो गेस्टाल्टिज्म है ना, गेस्टाल्टिज्म, इसकी जो नींव है वो किसने रखी थी? वर्दीमर ने। इसकी नींव किसने रखी? वर्दीमर ने। क्योंकि जो गेस्टाल्टिज्म है, यानी कि गेस्टाल्टवाद को मानने वाले हैं ना, वो ये समझते हैं कि बुद्धि का प्रयोग करता है मानव। इसकी नींव रखी वर्दीमर ने कब? 1900, इसकी नींव वर्दीमर ने कब रखी? 1913 में रखी। उसके बाद 1916 में इससे आकर क्या मिल गया? कोहलर मिल गया। क्या मिल गया? ये कोहलर मिल गया। इसकी नींव रखी वर्दीमर ने, कब रखी? 1913 में। 1916 में कोहलर इससे आकर मिल गया। और 1920 के अंदर कोफका नाम का एक और था मनोवैज्ञानिक। 1920 के अंदर कोफका नाम का एक और मनोवैज्ञानिक था जिसने एक पुस्तक लिखी थी। पुस्तक का क्या नाम था? Theory of Gestalt. Theory of Gestalt. पुस्तक का क्या नाम था? Theory of Gestalt. इस बुक के अंदर जो है, इस कोहलर का जो ये प्रयोग है, ये पूरी दुनिया के सामने आया था। तो ये जो गेस्टाल्टवाद, गेस्टाल्टिज्म को मानने थे, मानने वाले थे, ये जर्मन मनोवैज्ञानिकों का एक दल हुआ करता था। जर्मन मनोवैज्ञानिकों का क्या था? एक, एक मिनट, मनोवैज्ञानिकों का क्या हुआ करता था? दल हुआ करता था। ठीक है, ये क्या था? जर्मन मनोवैज्ञानिकों का दल हुआ करता था, जिन्होंने क्या माना कि भाई व्यक्ति जो है अपनी बुद्धि के द्वारा सीखता है। ये मैंने आपको गेस्टाल्टिज्म यानी कि जिसको संज्ञानवाद भी कहा गया, गेस्टाल्टिज्म को क्या कहा गया? संज्ञानवाद कहा गया। तो गेस्टाल्टिज्म की जो नींव है वो वर्दीमर ने रखी थी। कब रखी थी? 1913 के अंदर। 1916 में इससे आकर कौन मिल गया था? इस, उन्नीस सौ में कोहलर आकर मिल गया था और 1920 के अंदर कोफका की एक किताब आई और किताब का क्या नाम था? थ्योरी ऑफ गेस्टाल्ट। और इस बुक के अंदर विस्तार से वर्णन था कोहलर के इस प्रयोग का, ठीक है। और <coughs> इस बुक के माध्यम से ये जो वाद है, यानी कि जो संज्ञानवाद है, ये पूरी दुनिया के सामने आया। इनका मानना क्या था, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं, एक बार फिर से आपको क्लियर कर दूं। इनका मानना था कि जो व्यक्ति है वो अपनी सूझबूझ से, अपनी बुद्धि से सीखता है। जैसे व्यक्ति के पास बुद्धि होती है ना, वैसा ही वो सीख जाता है। हमेशा हाथ पैर मारने की जरूरत नहीं होती भाई, ठीक है। फिर इनकी जो थ्योरी है वो बड़ी फेमस है। इनकी जो थ्योरी है वो क्या है, बड़ी फेमस है। और ये क्या कहते हैं, पढ़ते हैं हम लोग। ये कहते हैं, इनके सिद्धांत को क्या कहा जाता है, सिद्धांत का नाम है इनके गेस्टाल्ट सिद्धांत, सूझ का सिद्धांत, अन्तर्दृष्टि अधिगम का सिद्धांत, ठीक है ना। गेस्टाल्ट का सिद्धांत, सूझ का सिद्धांत, जिसको हम इनसाइड लर्निंग थ्योरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इनसाइड लर्निंग थ्योरी भी बोलते हैं। ये जो आप चित्र देख रहे हो ना बच्चों, ये कोहलर का है। ये जो फोटो है ना, चित्र है आपके सामने, ये किसकी है? ये कोहलर की है। तो कोहलर सीखने के सिद्धांत को गेस्टाल्ट सिद्धांत, पूर्णाकार सिद्धांत, समग्र सिद्धांत, सोच का सिद्धांत, पूर्ण से अंश का सिद्धांत और अन्तर्दृष्टि सिद्धांत और सूझ सिद्धांत के नाम से पुकारा जाता है। आपको ये नाम जो है ना, ये याद हो जाएंगे, बड़े आसान है। इस सिद्धांत को गेस्टाल्ट सिद्धांत बोलते हैं। गेस्टाल्ट का सिद्धांत था क्योंकि पूर्णाकार, पूर्णाकार क्यों बोलते हैं? जो कि इनका मानना था कि जब भी कोई समस्या आती है, पहले हम लोग स्थिति को पूर्ण रूप से समझते हैं और उसके बाद टुकड़ों में उसका हल प्रस्तुत करते हैं। अगर आपके सामने कोई भी समस्या आ जाएगी ना, तो पहले आप समस्या को पूर्ण रूप से समझेंगे, संपूर्णता से समझते हो ना समस्या को। आपका मित्र कोई आपसे समस्या शेयर करता है, आप क्या कहते हो? अरे पूरी बात बता मेरे को पहले, क्या हुआ था और क्या नहीं। तो इसको पूर्णाकार सिद्धांत बोलते हैं। समग्र, समग्र का मतलब वही है पूरा, है ना, सारा। सोच का सिद्धांत मतलब व्यक्ति अपनी सोच से सीखता है, जैसी व्यक्ति की सोच होती है ना, वो वैसा ही सीख जाता है। उसके बाद पूर्ण से अंश, यानी कि पूरा समझता है, और अंश का मतलब क्या होता है? टुकड़ा। टुकड़ों के अंदर उसका क्या करता है? हल प्रस्तुत करता है। पूर्ण रूप से समझता है और टुकड़ों में हल प्रस्तुत करता है। अन्तर्दृष्टि, अन्तर्दृष्टि का मतलब क्या होता है? इनसाइड। अन्तर्दृष्टि को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इनसाइड। यानी कि हम इनसाइड लर्निंग करते हैं, भीतर से लर्निंग करते हैं। सूझ का, सूझ अचानक उत्पन्न होती है, ये इनका मानना है संज्ञानवादियों का, कि किस कोई भी हमारे सामने समस्या आ जाए ना, उसको हम लोग पूरा रूप से समझेंगे तो हमारे दिमाग में एकाएक अचानक सूझ उत्पन्न होगी।
उसके बारे में क्या उत्पन्न होगी? सूझ उत्पन्न होगी। आदि नामों से भी पुकारा जाता है। 20वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में 1920 में, ठीक है ना, जर्मनी में गेस्टाल्ट संप्रदाय का उदय हुआ, ठीक है ना, क्योंकि वैसे तो 1913 में इसकी नींव रख दी थी वर्दीमर ने, लेकिन ये पूरी दुनिया के सामने ये सिद्धांत कब आया? 1920 में आया। तो 1920 का ये सिद्धांत माना जाता है। इस सिद्धांत को कब का माना जाता है? 1920 का माना जाता है। पूरी दुनिया के सामने ये सिद्धांत आया था कब? 1920 में, और वैसे इसकी नींव 1913 में रख दी गई थी। उसके बाद देखो, इस संप्रदाय से संबंधित व्यक्ति कौन थे? मैक्स वर्दीमर, कोहलर कोफका और कुर्ट लेविन भी थे। और कौन थे? कुर्ट लेविन भी थे। ये गेस्टाल्टवादी <clears throat> कहलाए। क्या कहलाए? गेस्टाल्टवादी कहलाए। तथा इन्होंने जो सिद्धांत दिया उसको हम लोग क्या बोलते हैं? गेस्टाल्ट सिद्धांत बोलते हैं। इन्होंने जो सिद्धांत दिया उसको हम लोग क्या बोलते हैं? गेस्टाल्ट सिद्धांत बोलते हैं। गेस्टाल्ट किसका शब्द है? जर्मन भाषा का। क्यों? ये सारे जर्मनी के रहने वाले थे। ये जर्मन मनोवैज्ञानिकों का एक दल था, वर्दिमर, कोहलर, कोफका और कुर्ट लेविन, ठीक है। तो ये जर्मन भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ एक ऐसी समग्र या पूर्ण संरचना से है जिसकी विशेषता का पता उसके संपूर्ण गुणों से चलता है, ना कि उसके अवयव। अवयव का मतलब क्या होता है? टुकड़ा, हिस्सा। अवयव का मतलब क्या होता है? टुकड़ा या हिस्सा। कहते हैं टुकड़ों को अवलोकन माना देखने से पता नहीं चलता। कहता है कि टुकड़ों को देखने से पता नहीं चलता, जबकि उसके संपूर्ण को देखने से ही उसके गुणों का पता चलता है। कोई समस्या आएगी ना, समस्या को टुकड़े में देखेंगे तो हल नहीं होगी, पहले पूर्ण रूप से समझेंगे, उसके बाद टुकड़ों में हल करेंगे भी उसको। तो देखो, इसका अर्थ समग्राकृति या पूर्णाकार है, एट the full या पूरा का पूरा से है। जब कोई भी व्यक्ति परिस्थिति के अलग-अलग पहलुओं को नए तरीके से प्रत्यक्षण, प्रत्यक्षण माना देखना, प्रत्यक्षण का मतलब क्या होता है? देखना, देख सके, उसके आपसी संबंधों को समझ सके, तो उसमें क्या उत्पन्न होती है? सूझ उत्पन्न होती है। कहती है जब परिस्थि-, अ, कोई भी परिस्थिति आ जाए, जब उसके आपसी संबंधों को हम लोग समझ लेते हैं तो क्या उत्पन्न होती है? सूझ, जिसे मनोवैज्ञानिकों ने आहा अनुभव भी कहा है। क्या कहा है? जिसको मनोवैज्ञानिकों ने आहा अनुभव, क्या कहा भाई? आहा अनुभव भी कहा है। हम कुछ कार्यों को करते हुए सीखते हैं और कुछ को दूसरे को करते हुए देखकर, ऐसा ही होता है ना भाई। कुछ कार्य को तो हम अब खुद करते हुए सीख लेते हैं, जैसे आप कोई काम कर रहे हो, है ना, और आपको अचानक कोई आइडिया आ गया कि क्यों ना मैं इस काम को ऐसे कर लूं, तो आप नई बात सीख गए ना, सीख गए कि नहीं। जैसे आपका मान लो लैपटॉप खराब हो गया है और आपको थोड़ा बहुत ठीक करना आता है, फिर आपको ठीक करते करते ये लगा क्यों ना मैं इसको ऐसे ठीक कर लूं, और आपका वो लैपटॉप ठीक भी हो जाता है। तो कुछ को तो हम काम करते हुए सीखते हैं और कुछ को दूसरे को करते हुए देखकर।
कई बार हम दूसरे को काम करते हुए देखते हैं और हमें भी वो काम समझ में आ जाता है, ठीक है। तो <clears throat> अपने आप सीख लेते हैं, कुछ को हम बिना बताए अपने आप भी सीख लेते हैं। इस प्रकार के सीखने को सूझ द्वारा, सूझ का मतलब क्या होता है? बुद्धि। आप कहते हैं ना जैसे अरे मेरे को तो रास्ता सूझा ही नहीं, सूझा का मतलब पता ही नहीं चला। तो जब हम काम को बिना बताए, किसी को बिना देखे अपने दिमाग से करते हैं ना, तो उसको क्या कहा जाता है? सूझ द्वारा सीखना कहते हैं। कोई भी आप काम कर रहे हो और काम करते करते आप अचानक उस काम को करने लग जाते हो अच्छी तरह से, तो उसको क्या कहते हैं? सूझ के द्वारा सीखना बोलते हैं। अपनी बुद्धि से सीखा है आपने। इस संबंध में गुड़ का क्या कथन है? सूझ वास्तविक स्थिति का आकस्मिक निश्चित और तात्कालिक ज्ञान है। सूझ जो है ना, सूझ जो हमारी सूझ पैदा होती है, सूझ पैदा कैसे होगी? बुद्धि से। सूझ कैसे पैदा होगी भाई? बुद्धि से। ये कहते हैं जो हमारी सूझ होती है ना, वो जैसी हमारे सामने स्थिति आती है उसका अचानक तात्कालिक ज्ञान है, अचानक ज्ञान हो जाता है। कई बार हमें कोई हमने समस्या देखी और समस्या देखने के बाद अचानक उसका ज्ञान हमारे बुद्धि में आता है, अरे इस काम को तो ऐसे कर लेते हैं। ये क्या है? ये वास्तव में सीखना है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? वास्तव में इसको हम लोग सीखना कहते हैं। देखो मानव जन्म से लेकर मृत्यु तक कुछ ना कुछ सीखता ही रहता है, ठीक है। आगे बोलता है कि कोहलर का प्रयोग, कोहलर ने एक्सपेरिमेंट किया था। कोहलर ने क्या किया था बच्चों? एक एक्सपेरिमेंट किया था कोहलर ने, ठीक है। और एक्सपेरिमेंट क्या था अभी मैं आपको बताऊंगी। सूझ का सिद्धांत कोहलर द्वारा किए गए कुछ प्रयोगों पर आधारित है। तो कोहलर ने कई तरह के पशु जैसे वन मानुष, वन मानुष किसको कहते हैं? लंगूर को बोलते हैं, लंगूर, बंदर, मुर्गी और कुत्ते पर प्रयोग किए। इन्होंने वन मानुष के ऊपर प्रयोग किए, है ना। आ, वन मानुष होता है ना चिंपैंजी साइड जैसे तरह का चिंपैंजी था, अभी चिंपैंजी होता है ये, जिसको हम चिंपैंजी भी बोलते हैं। और बंदर पर, मुर्गी पर और कुत्ते पर अपने प्रयोग किए, परंतु उनके द्वारा 1913 से लेकर 1918 के बीच, उनके द्वारा 1913 से लेकर 1918 के बीच केनरी द्वीप है जी, एक द्वीप है, कौन सा? केनरी। केनरी द्वीप में सुल्तान नाम का एक चिंपैंजी था, वन मानुष था, उस पर जो प्रयोग किया गया वो सबसे ज्यादा मशहूर है। क्या कहता है कि सूझ का सिद्धांत कोहलर के कुछ प्रयोगों पर आधारित है। कोहलर ने कई तरह के पशुओं पर प्रयोग किए, जैसे वन मानुष है, बंदर है, मुर्गी है, कुत्ता है। लेकिन जो इन्होंने प्रयोग किया ना 1913 से 18 के बीच, किस पे? केनरी द्वीप पर एक वन मानुष पर, यानी कि सुल्तान था उसका नाम, सुल्तान नाम के चिंपैंजी पर जो प्रयोग किया वो बड़ा फेमस है, बहुत ज्यादा प्रचलित है। तो इन्होंने क्या किया था, इन्होंने सुल्तान नाम के एक वन मानुष को लिया, सुल्तान नाम था उसका चिंपैंजी का, और उसको एक कमरे में बंद कर दिया। किसमें बंद किया भाई? एक कमरे में इन्होंने उसको बंद कर दिया। कमरे में क्या किया गया कि छत के ऊपर केले लटकाए गए थे, छत के ऊपर केले लटकाए हुए थे और वहां पर उस वन मानुष को छोड़ दिया गया, चिंपैंजी को छोड़ दिया गया। तो सुल्तान ने क्या देखा कि उसको भूख लगी थी, वो भूखा था, पहले उसको भूखा रखा गया था, खाना नहीं दिया गया था। तो जब वो भूखा था उसने इधर उधर खाने के लिए नजर दौड़ाई, अचानक उसकी नजर छत के ऊपर पड़ी। छत पर उसने देखा केले लटक रहे हैं। उसने केलों को ऊंचाई को देखा और ये उसने महसूस किया कि इतनी ऊंचाई पर मेरा हाथ नहीं जा सकता, मैं इतनी ऊंचाई पर जो केले लगे हैं ना उनको प्राप्त नहीं कर सकता। तो वो क्या किया, उसने क्या किया, वो एक जगह बैठकर सोचने लगा कि अब मैं क्या करूं क्या नहीं, क्योंकि भूख बड़ी तेजी से लगी थी। तो उसने क्या देखा, अचानक उसने देखा कि एक कोने के अंदर एक लकड़ी का बॉक्स रखा हुआ है, लकड़ी का ऐसे बॉक्स रखा हुआ था एक कोने के अंदर। अचानक सूझ उत्पन्न होती है दिमाग के अंदर, अचानक क्या होती है, सूझ उत्पन्न होती है। और वो क्या करता है, उस बॉक्स को केलों के ठीक नीचे रखता है और उसके ऊपर चढ़कर क्या करता है, केलों को प्राप्त कर लेता है। बॉक्स के ऊपर चढ़कर केलों को प्राप्त कर लेता है, अपनी भूख को शांत करता है। फिर अब दूसरी बार फिर प्रयोग किया गया उसी सुल्तान के ऊपर। अब की बार केले ज्यादा ऊंचाई पर टांगे गए, पहले जितनी ऊंचाई पर थे ना उससे ज्यादा ऊंचाई पर टांग दिए गए। और क्या किया गया, वहां पर लकड़ी के दो बक्से रख दिए। वहां पर लकड़ी के कितने रख दिए, दो बक्से रख दिए। तो एक बक्सा तो उसने रखा तो उसके हाथ नहीं आए। अचानक सूझ उत्पन्न हुई, जो सुल्तान था उसके दिमाग में अचानक उसको सूझ उत्पन्न हुई। उसने वो दूसरा बक्सा लेकर पहले बक्से के ऊपर रख दिया, ठीक, और उसके ऊपर चढ़कर केलों को प्राप्त किया, अपनी भूख मिटा ली खाकर। चार बार प्रयोग किया था, दो बार तो हो गया, एक बार एक बक्सा रखा था, दूसरी बार दूसरा बक्सा रखा, तीसरी बार फिर क्या किया, तीसरी बार फिर प्रयोग किया गया उसी के ऊपर। तीसरी बार वहां पर केलों को ज्यादा ऊंचाई पर टांगा गया, लेकिन अब की बार वहां पर बक्से नहीं थे, वहां पर एक क्या रखी हुई थी, छड़ी रखी हुई थी। एक वहां पर छड़ी रखी हुई थी, मतलब डंडा जैसे। तो उसको बक्से कहीं दिखाई नहीं दिए, बक्सों को देखता रहा इधर उधर, नहीं दिखाई दिए। तो वो थक कर बैठ गया, वो कहे बक्से तो है ही नहीं, अब कैसे मैं करूं, केले तो ज्यादा ऊंचाई पर है। तो उसकी नजर फिर अचानक पड़ती है उस डंडी पर, उस छड़ पर, और अचानक फिर सूझ उत्पन्न होती है। वो उस लाठी को लेकर, उस डंडी को लेकर केले उतार लेता है और खा लेता है, अपनी भूख को शांत कर लेता है। केले उतार कर खाता है और अपनी भूख को वो क्या कर लेता है, शांत कर लेता है।
फिर चौथी बार फिर प्रयोग किया गया। अब की बार केले ज्यादा ऊंचाई पर थे, और भी ज्यादा ऊंचाई पर, लेकिन वहां पर एक छड़ तो रख दी थी, दूसरी एक और रखी गई, और दोनों छड़ों के अंदर व्यवस्था ऐसी थी कि दोनों ऐसे लोक हो जाती थी, एक दूसरे में ना ऐसे लोक होता है ना, लोक ऐसे लोक हो जाती थी। तो सुल्तान ने एक छड़ उठाई और उन केलों को प्राप्त करने का प्रयत्न किया, लेकिन वो छड़ उन केलों तक पहुंच ही नहीं रही थी क्योंकि छोटी थी, केले ज्यादा ऊंचाई पर थे। फिर दूसरी छड़ उसने देखी, दिमाग नहीं चला, वो उन छड़ों से खेलने लग गया दोनों लाठियों से। अचानक क्या हुआ, खेलते खेलते दोनों ऐसे लोक हो गई आपस में। उनमें ऐसी व्यवस्था थी कि एक में हुक लगा हुआ था, दूसरे में ऐसे लोक हो गई। वो लोक हो गई, लोक होते ही अचानक फिर सूझ आई, एकदम दिमाग की बत्ती जली, सूझ आई, अरे ये तो लंबी हो गई और मैं इससे केले ले सकता हूं। तो छड़ लंबी हो गई, दो आपस में मिल गई, तो उनसे केले उतार लिए और अपनी भूख को फिर शांत किया, अपनी भूख मिटा ली। तो इस प्रकार कोहलर ने क्या देखा कि जब भी हमारे सामने कोई समस्या आती है, जैसे सुल्तान के सामने चार बार समस्या आई, पर हर बार सुल्तान नाम के चिंपैंजी ने अपनी सूझ से, अपनी बुद्धि से उस समस्या का हल ढूंढ लिया। भाई समस्या तो चार बार आई, लेकिन हर बार अपनी सूझ से उस समस्या का हल ढूंढ लिया। किसने? सुल्तान ने। तो यही बात कहना चाहते हैं कि हमारे सामने जो समस्या आती है उसका हल जो है वो अचानक हमारी बुद्धि में आता है और हम उसको क्या कर लेते हैं, उस हल से अपनी समस्या का समाधान कर लेते हैं भाई। यानी कि उन्होंने कहा कि थोरनडाइक, पेवलो और स्किनर की तरह जो वो सुल्तान है ना, हाथ पैर नहीं मारता, उछल कूद नहीं मचाता, वो सारी समस्या को समझता है, उसका जायजा लेता है और उसके बाद क्या करता है, अपना एक हल पर पहुंच जाता है और अपना वो काम सिद्ध कर लेता है। समस्या जो आई है ना, उसके सामने भूख लगी हुई है, केलों को उतारना है, वो उतार लेता है। कैसे? सूझ से, अपनी बुद्धि से, अपने दिमाग से, अपने माइंड से। आई बात समझ में? तो यही प्रयोग था कोहलर के द्वारा किया हुआ। अब उसके बाद देखिए अगली बात करते हैं कि इस सिद्धांत की जो अन्तर्दृष्टि का जो सिद्धांत है, इसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं, ठीक है ना। इस सिद्धांत की विशेषताएं जो हैं वो क्या-क्या हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स देखनी है। इस सिद्धांत की विशेषताएं, पहली क्या, अन्तर्दृष्टि से किसी समस्या का समाधान ढूंढते समय सूझ कैसे पैदा होती है, अचानक पैदा होती है। सूझ उत्पन्न होने से व्यक्ति के लक्ष्य एवं उपायों के मध्य एक संबंध स्थापित हो जाता है। इसकी विशेषताएं क्या-क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स इसकी क्या-क्या होंगी कि पहले बात तो ये है कि अन्तर्दृष्टि यानी कि इनसाइड लर्निंग। अन्तर्दृष्टि क्या होता है, इनसाइड, हमारे जो भीतर का ज्ञान है उससे किसी समस्या का समाधान ढूंढते समय जो सूझ है ना वो अचानक पैदा होगी, और जब हमें सूझ पैदा होगी तो व्यक्ति का जो लक्ष्य है और जो उपाय वो जो करना चाहता है उसके बीच में एक संबंध स्थापित हो जाता है। जैसे चिंपैंजी का लक्ष्य क्या था? केले, और उसने क्या किए? उपाय। कैसे? एक तो बक्से से किए, बक्सा, और ऊपर से जो लाठी थी यानी कि जो छड़ी थी, छड़ी, उससे उपाय कर लिए भी। दोनों के बीच में एक संबंध स्थापित हो गया। सीखने की समस्त प्रक्रिया किसके ऊपर आधारित होती है? सूझ के ऊपर। ये कहते हैं कि उछल कूद करके कुछ नहीं सीखता आदमी। कौन? गेस्टाल्टवाद कहता है कि उछल कूद करने से कुछ नहीं सीखता। जो सीखेगा कैसे? अचानक एक सूझ उत्पन्न होगी, एक दिमाग की बत्ती जलेगी, यूं कहें तो अचानक सूझ उत्पन्न होगी, और सूझ का जो निर्माण है ना, उससे पहले व्यक्ति समस्या का समाधान करने के प्रयास में थोड़े समय के लिए स्थिर निष्क्रिय ऐसा ही हो जाता है। जैसे सुल्तान था ना, सुल्तान जब उसके दिमाग में सूझ नहीं आई थी ना, तब वो थककर एक तरफ एक कोने में बैठ गया था। कैसे कि जो कोहलर है उसकी सारी एक्टिविटीज को एक सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से बाहर देख रहा था। जब उसने केलों की ऊंचाई को देखा ना, उसको भूख लगी हुई थी, तो वो उसको सूझ तो थोड़ी देर में आई। पहले वो निष्क्रिय होकर आलस में भरकर एक कोने में बैठ गया था, क्योंकि उसको पता था वो केलों को प्राप्त नहीं कर सकता। पर जैसे सूझ आई, एक्टिव हो गया और एक्टिव होकर बक्से को रखकर केले उतार लिए। उसके बाद पूर्व अनुभव सहायक होते हैं। सीखने की प्रक्रिया में जब हम कुछ सीखते हैं तो हमारे पहले के जो एक्सपीरियंस है ना, पूर्व अनुभव जो होते हैं, वो हमेशा क्या करते हैं, हमारी सहायता करते हैं। ठीक है ना का? ठीक है। तो जो चिंपांजी के पहले के अनुभव थे ना, उसकी सहायता कर रहे थे। क्लियर? जो चिंपांजी के पहले के अनुभव थे, जो एक्सपीरियंस थे, जैसे उसने पहले तो पहला बक्सा रखा था, बाद में दूसरा बक्सा रखा, तो जो पहले के अनुभव थे वो क्या कर रहे थे, सहायता कर रहे थे। उसके बाद अन्तर्दृष्टि यानी कि इनसाइड जो है, प्रत्यक्षीकरण में सहायता मिलती है। प्रत्यक्षीकरण क्या होता है कि हमें प्रत्यक्ष का मतलब होता है देखना, प्रत्यक्षीकरण। जब भी कोई समस्या आएगी तो हम उसका प्रत्यक्षीकरण, जब तक किसी समस्या को पूरी तरह से नहीं देखेंगे, अन्तर्दृष्टि, अंदर ज्ञान भी पैदा नहीं होगा। ये कहता है कि जब तक हम किसी समस्या को पूर्ण रूप से नहीं देखेंगे, पूर्ण रूप से नहीं समझेंगे, तब तक हमें उसका ज्ञान भी उत्पन्न नहीं होगा। जब समस्या को पूर्ण रूप से समझ लेंगे ना, उसके बाद सूझ उत्पन्न होगी। पहले समस्या को समझना जरूरी है। जैसे आपका मित्र आपको कह दे कि मेरे को तो एक समस्या आ गई है ना, दिक्कत आएगी, तो आप क्या कहोगे, पहले यूं बता सारी समस्या क्या है।
फिर अगर आपका मित्र आपको पूरी बात नहीं बताता तो आप कहोगे अरे मेरे को समझ में नहीं आई तेरी बात ही, आधी अधूरी बात बता रहा है, पूरी बताना तभी तो कोई हल निकालूंगा। क्योंकि जब आप समस्या के हर पहलू को देखोगे ना चारों तरफ से, तब आप उस, उसका क्या निकालोगे, हल निकालोगे भाई। ठीक है, तो ये हमारी क्या है, विशेषताएं हैं। पहली विशेषता तो क्या है, सूझ अचानक पैदा होती है। आपने बच्चों इसी तरह से एग्जाम में लिख कर आना है जैसे मैं करवा रही हूं। पहले आप बताओगे किसके बारे में, आप बताओगे सबसे पहले कि ये जो आपका कोहलर है तो ये गेस्टाल्टवादी था, इसकी नींव किसने रखी, कोहलर क्या कहता है, सिद्धांत के नाम क्या है। उसके बाद जो मैंने आपको चिंपांजी का प्रयोग बताया, चार बार प्रयोग किया गया था सुल्तान नाम के <clears throat> chimpanzee पर, तो वो चारों प्रयोग आप बताओगे कि पहला प्रयोग, दूसरा प्रयोग, तीसरा प्रयोग और तीसरा चौथा प्रयोग। आपने ऐसा ही लिखना है एग्जाम के अंदर। पहला प्रयोग क्या होगा कि एक बक्सा रखा, दूसरे प्रयोग में एक्सप्लेन कर देना दो रख दिए थे, तीसरे में एक्सप्लेन करना कि एक छड़ी रखी थी, चौथे में करना दो छड़ियां थी, आपस में लॉक हो जाती थी। आप इस तरह से चार प्रयोग लिखोगे, दो पेज तो इसमें भर जाएंगे आपके। जब आप प्रयोग को थोड़ा सा विस्तार से लिखोगे, जैसे कि मैंने आपको समझाया है, अपने शब्दों में लिख लेना इसको। उसके बाद आप क्या लिखोगे, विशेषताएं। विशेषताएं कितनी बताई मैंने, चार अभी। तो एक तो सूझ अचानक पैदा होगी, सूझ उत्पन्न होने से व्यक्ति जो है उपाय कर लेता है। दूसरा, सीखने, सीखने की प्रक्रिया सूझ पर आधारित है। तीसरा, इसमें अनुभव एक्सपीरियंस सहायक होता है। और चौथा, जब तक हम समस्या को सही ढंग से नहीं समझेंगे तब तक सूझ भी उत्पन्न नहीं होगी। जब तक हम समस्या को सही ढंग से नहीं समझेंगे उसमें सूझ भी उत्पन्न नहीं होगी। ठीक है भाई, क्लियर है? क्लियर है सबको? चलो जी, उसके बाद देखिए, अच्छा जी, आगे भी है, आगे भी है, ये जो है विशेषताएं हैं ना, ये चार ही नहीं है, आगे भी है। तो देखिए जी, बारह विशेषता है, तभी मैंने सोचा इतनी जल्दी कैसे खत्म हो गई, विशेषता कई होती है। सूझ का आयु और अनुभव के साथ गहरा संबंध होता है। पांचवी विशेषता क्या है, सूझ का आयु के साथ और अनुभव के साथ बड़ा गहरा संबंध होता है भाई। बालकों की अपेक्षा प्रौढ़ों में सूझ ज्यादा होती है। प्रौढ़ का मतलब क्या है, युवा। प्रौढ़ का मतलब क्या है, युवा। बालक को इतनी जल्दी सूझ उत्पन्न नहीं होती जितना युवा को होती है। क्यों? क्योंकि जो प्रौढ़ होते हैं ना, प्रौढ़, वो उनको जीवन में एक्सपीरियंस होता है, बालकों को एक्सपीरियंस कम होता है। बल्कि बच्चों को तो हमें लोग बताते हैं अरे ऐसा कर लो वैसा कर लो। तो सूझ और का आयु और अनुभव के साथ, क्योंकि जो प्रौढ़ होगा ना उसको अनुभव होगा, एक्सपीरियंस होगा उसको लाइफ का, बालकों की अपेक्षा प्रौढ़ों में सूझ ज्यादा उत्पन्न होती है। आगे कहता है सीखने में निपुणता प्राप्त करने की अपेक्षा सूझ का ज्यादा महत्व है। अगर आप कोई चीज किसी को देखकर सीखते हो, ठीक है ना, कोई आपको सिखा रहा है और आप उसके बाद उस चीज को सीख लेते हो, इसके इसके बजाय अगर आपके अंदर इनसाइड लर्निंग होगी ना, आप सूझ के द्वारा सीखोगे तो वो ज्यादा महत्व रखता है भाई, ठीक है ना। उसके बाद जो इनसाइड लर्निंग होगी ना, वो परिस्थितियों पर भी निर्भर करेगी कि कैसी समस्या है और कैसी आपके सामने परिस्थितियां हैं, आपके सामने परिस्थितियां किस प्रकार की आ गई और आपके सामने समस्या कैसी है। इस सिद्धांत से सीखना स्पष्ट होता है और स्थायी होता है, क्योंकि जब हम किसी दूसरे को देखकर सीखते हैं, कोई दूसरा हमें सिखाता है, तो कई बार हम उस बात को बाद में भूल जाते हैं, क्योंकि देखो काफी टाइम हो गया, हम कहेंगे भाई सीखा तो था मैंने ये काम, पर अब अभी मेरे को तो ध्यान नहीं है, ये तो काफी टाइम पहले की बात है, यानी कि अब आप भूल चुके हो। लेकिन जो चीज आप अपने अंदर से सीखते हो, इनसाइड लर्निंग करते हो, जो भी चीज आप सूझ के द्वारा सीखते हो, वो आपको परमानेंट याद हो जाती है। उसके अंदर कभी भी गलती नहीं होती आपकी, आप ना उसको भूलते। जो चीज आप अपनी सूझ से सीखोगे ना, अपनी समझ से सीखोगे, उसको आप कभी भी नहीं भूलोगे भाई। तो फिर आगे देखिए, तो यह सिद्धांत बालकों में सीखने की स्वाभाविक विधि बताता है, नेचुरल विधि है, है ना। उसके बाद अन्य प्राणियों की अपेक्षा मानव की बौद्धिक क्षमता ज्यादा होती है, तो मानव में सूझ भी ज्यादा उत्पन्न होती है, ठीक है ना। बौद्धिक क्षमता ज्यादा होती है तो मानव में सूझ भी उत्पन्न होती है। अच्छा, जैसे कोहलर ने क्या किया था, एक बच्चा था भाई, एक और प्रयोग किया था, एक बच्चा था, तो बच्चे के सामने उन्होंने बच्चे का खिलौना रख दिया। बच्चे का क्या रख दिया, खिलौना रख दिया। बच्चा क्या करता है, खिलौने के पास जाकर उसको ले लेता है। बच्चा क्या करता है, सीधा जाता है और खिलौने को उठा लेता है, छोटा बच्चा है। लेकिन कोहलर ने क्या किया कि जो खिलौना है ना, अब की बार उसके बीच में यहाँ कोई बड़ा सामान रख दिया, यानी कि आप यूं कह सकते हो कोई बाधा बना दी। खिलौना और जो बच्चा है उसके बीच में क्या बना दी, बाधा बना दी बीच के अंदर। तो बच्चा क्या कर रहा है, यहाँ खड़ा होकर देख रहा है कि खिलौने को मैं कैसे लूं। अचानक बच्चे में सूझ उत्पन्न होती है, छोटा बच्चा है भाई, जैसे साल एक का, तो बच्चा घूमकर इस बाधा से इस साइड में आता है और खिलौने को ले लेता है। पहले बच्चा क्या किया, बच्चा सीधा गया, खिलौने को उठा लिया, लेकिन अब बीच में बड़ी बाधा है, बच्चा उसको पार नहीं कर पा सकता। बच्चे के सूझ उत्पन्न होती है, बच्चा घूम कर जाता है और इस खिलौने को यहां से ले लेता है। तो ये भी एक प्रयोग था कि इसके द्वारा कोहलर ने क्या जाना कि सूझ अचानक उत्पन्न होती है। जब हमें कोई चीज चाहिए ना, हमें उस चीज की नीड होती है, जरूरत होती है, तो हमारे अंदर अचानक सूझ उत्पन्न होगी भाई।
उसके बाद <clears throat> सूझ सिद्धांत में उद्देश्य प्राप्ति प्रेरक का काम करती है। उद्देश्य क्या था? कोहलर के सा, सामने केले। उद्देश्य क्या था? केले। क्यों? उसको क्या लगी हुई थी? भूख। भूख लगी हुई थी भी, तो उसने किसका काम किया? प्रेरक का। आप कहोगे मैडम प्रेरक क्या होता है? प्रेरक मोटिव होता है। मोटिव, मोटिव बोले तो चालक, अगर मोटिव कहा तो चालक, चालक कह लो, प्रेरक कह लो, मोटिव कह लो, एक ही बात है। चालक किसको बोलते हैं? ड्राइव। चालक आप किसको बोलते हो? ड्राइव, ड्राइव। तो देखो जब हमारे, हमें कोई लक्ष्य चाहिए, हमारे सामने होता है कोई उद्देश्य है, तो वो हमें ड्राइव में लाता है, यानी कि हमें क्रिया करने के लिए प्रेरित करता है। अगर हमें कोई चीज नहीं चाहिए ना तो आप ड्राइव में कभी भी नहीं आएंगे, फिर प्रेरक काम नहीं करेगा। जैसे आपको गवर्नमेंट जॉब मिल गई और उसके बाद आपको यूं कह दिया जाए कि भाई आपको गवर्नमेंट जॉब तो मिल गई, आप दोबारा से बीएड कर लो। आपका होगा, क्यों मेरा दिमाग खराब है, मैं दोबारा बीएड कर लूं, क्यों करूं मैं दोबारा बीएड जब मेरे को नौकरी मिल गई? क्यों? क्योंकि आपका भीतर का जो प्रेरक है ना, जो ड्राइव है, वो आपको आगे धकेल नहीं रहा। आपको नौकरी मिल चुकी है, आपने किस लिए दोबारा बीएड करनी है? आपको तो उसको बेतुकी बात लगेगी आपको उसकी। तो जो हमारा उद्देश्य होगा ना, तो फिर वो प्रेरक का काम करेगा हमारे लिए। इस सिद्धांत के मूल में प्रयास एवं त्रुटि रहती है। शुरुआत में हो सकता है कि ट्रायल एंड एरर हो, प्रयास भी करें और कोई कमी भी आ जाए, त्रुटि भी हो जाए, ये हो सकता है सिद्धांत के आरंभ के अंदर। ठीक है, क्लियर है सभी को? क्लियर है क्या? चलो जी, हाँ जी। तो हमारे सिद्धांत कितने हो गए? बारह। तो पांचवा कौन सा? आयु और अनुभव का गहरा संबंध है, प्रौढ़ों में जल, जल्दी सूझ उत्पन्न होती है। फिर सीखने में निपुणता प्राप्त करने में सूझ का बहुत अधिक महत्व है। अन्तर्दृष्टि के समय समय और परिस्थितियां भी काम करती हैं। कैसा समय है, समस्या है, परिस्थितियां पर निर्भर है। तो सीखना जो सूझ के द्वारा सीखना स्पष्ट होगा और स्थायी होगा, ठीक है। और सीखने में स्वाभाविक विधि बताता है सीखने की। ये अन्य प्राणियों की अपेक्षा मानव में बौद्धिक क्षमता ज्यादा होती है और मानव में सूझ भी ज्यादा होती है। तो उद्देश्य प्राप्ति जो है वो उसके अंदर प्रेरक का काम करती है और इसमें शुरुआत में प्रयास और त्रुटि रहती है। स्टार्टिंग में क्या रहती है? प्रयास और त्रुटि रहती है भाई। क्लियर? बढ़े आगे। उसके बाद देखिए ये कहता है कि अन्तर्दृष्टि को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से कारक यानी कि फैक्टर ऐसे हैं जो अन्तर्दृष्टि को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। क्या कहता है कि कौन कौन से कारक या फैक्टर ऐसे हैं जो हमारी इनसाइड लर्निंग को, अन्तर्दृष्टि को, जो हमारी सूझ को क्या करते हैं, प्रभावित। तो देखो सूझ का निर्माण जो है वो कैसे बुद्धि से होगा भाई।
ठीक है ना, किससे होगा? बुद्धि हमारी प्रभावित करेगी। किसको? हमारी सूझ को। तो इनसाइड का सीधा संबंध बुद्धि से होता है भाई। और जिस प्राणी की बुद्धि उच्च होती है ना, यानी कि ज्यादा बुद्धि होती है, हाई बुद्धि होती है उसकी ज्यादा, वो ज्यादा एक्टिव होता है, वो जल्दी सीखता है। जैसे हम बोलते हैं ना क्लास में, ये बच्चा तो बड़ा इंटेलिजेंट है, इसको कुछ ही सिखाओ सीख जाएगा। तो जिस बच्चे की उच्च बौद्धिक क्षमता होगी, सीखने की शक्ति क्या होगी, ऊंची होगी, वो ज्यादा जल्दी एक्टिव हो जाएगा। अब हमें ये तो पता है कि मानव जल्दी सीखेगा पशु से ज्यादा, और समस्या का समाधान भी वो जल्दी सीख लेगा। अब क्लास के अंदर आप पढ़ा रहे हो तो जो बुद्धिमान बच्चे होते हैं ना, वो आपके पढ़ाए हुए को जल्दी समझ लेते हैं, लेकिन जो बच्चे कम बुद्धि के होते हैं वो आपकी पढ़ाई हुई बातों को जल्दी समझ नहीं पाते भाई, वो उनको जल्दी समझ नहीं पाते। उसके बाद जी अगला है प्रत्यक्षीकरण। उसके बाद हमारे सामने क्या है? प्रत्यक्षीकरण। प्रत्यक्षीकरण क्या होता है? प्रिसेप्शन। प्रत्यक्षीकरण क्या होता है? प्रिसेप्शन। ये अधिगम की कुंजी है अन्तर्दृष्टि। किसी भी समस्या के समाधान से पहले उसको जानना आवश्यक है। ये बात हम पहले ही कराए हैं, उसको देखना जरूरी है। यानी कि जब आप किसी भी समस्या को पूर्ण रूप से देख लोगे, उसके बाद आप उसका हल प्रस्तुत कर सकते हो। ठीक है। उसके बाद है जी अनुभव, यानी कि एक्सपीरियंस। उसके बाद क्या आएगा? अनुभव आएगा, एक्सपीरियंस आएगा। तो देखो, जब जिस बंदे को एक्सपीरियंस ज्यादा हो वो जल्दी सीखेगा, नेचुरल सी बात है, और जिसको एक्सपीरियंस कम हो वो जल्दी नहीं सीखेगा। इसीलिए तो हमने कहा ना कि बालकों की अपेक्षा प्रौढ़ों में सीखने की, सूझ के द्वारा सीखने की क्षमता ज्यादा होती है। जैसे हमारे सामने कोई समस्या आती है तो आप उस समस्या को किसको बताते हो? अपनी मम्मी को, पापा को, या घर में दादाजी हैं उनको बताओगे, दादी को बताओगे कि भाई मैं ये काम कैसे करूं। और आपके जो घर में बड़े हैं वो आपको एक मिनट में बता देंगे, अरे ये काम ऐसे नहीं ऐसे कर लो। क्यों? उनका अनुभव ज्यादा है, एक्सपीरियंस ज्यादा है। कोई भी समस्या जब आप उन्हें बताओगे ना तो उनके अंदर सूझ उत्पन्न होगी। सूझ उत्पन्न होगी तो सूझ से क्या है, वो समस्या का हल बता देंगे आपको। लेकिन बालकों के अंदर जो कम उम्र के होते हैं उनके अंदर एक्सपीरियंस नहीं होता भाई, पास्ट का जो एक्सपीरियंस है उनके अंदर ज्यादा नहीं होता। तो पास्ट का एक्सपीरियंस ना होने के कारण वो किसी भी समस्या को समाधान करने के इतने ज्यादा काबिल नहीं होते जितने काबिल बड़े होते हैं। जितने काबिल क्या होते हैं, बड़े होते हैं। तो ये कहता है कि अनुभवी व्यक्ति समस्याओं का समाधान जल्दी सीखता है। अनुभवों के स्थानांतरण यानी कि ट्रांसफर से एक परिस्थिति को, ज्ञान को दूसरी परिस्थिति में इस्तेमाल किया जाता है। भाई ये कहता है अनुभवों का ट्रांसफर होता है, भी बिल्कुल होता है। जैसे हम एक परिस्थिति में कोई बात सीख लेंगे तो फिर हम सीख सकते हैं उसको दूसरी परिस्थिति में भी। समस्या की संरचना यानी कि स्ट्रक्चर।
ये कहता है कि हमें समस्या की स्ट्रक्चर को भी देखना होता है कि कोई समस्या कितनी जटिल है यानी कि हार्ड है और कोई कितनी सरल है यानी इजी है। अगर समस्या आसान है तो हमें जल्दी उसकी सूझ उत्पन्न हो जाती है, अगर समस्या जटिल है, हार्ड है, तो उसकी सूझ उत्पन्न जल्दी से नहीं होती भाई, उसकी जो सूझ है वो उत्पन्न नहीं होती। तो ये कहता है कि समस्या की संरचना भी अन्तर्दृष्टि को प्रभावित करती है। सरल समस्या को आसानी से हल हो जाता है, ठीक है ना, और अव्यवस्थित एवं जो जटिल समस्या होती है ना, कई समस्या ऐसी होती है जो अव्यवस्थित होती है या जटिल होती है, उसको विकास में बाधक होती है। ऐसी समस्याओं को समझना भी कठिन होता है। कोई छोटे मोटे समस्या आई तो आप मिनटों में कर लेंगे, हाँ कोई जमाई गहरी है तो उसमें टाइम तो लगेगा। देखो प्रयास एवं भूल, trial and error, trial and error, प्रयास एवं भूल। तो प्रयास एवं भूल का योगदान रहता है अन्तर्दृष्टि के विकास में। जो व्यक्ति होगा ना, वो समस्या का समाधान खोजने के प्रयास में निराश और निष्क्रिय हो जाता है। जैसे सुल्तान नाम का चिंपैंजी हो गया था, जब उसने समस्या को देखा तो एक बार परेशान हो गया था। ऐसे में व्यक्ति की मानसिक प्रक्रिया मंद हो जाती है और कार्य कुशलता यानी कि मोटोर स्किल के आधार पर शारीरिक अंग काम करते हैं। तो व्यक्ति में देखो त्रुटि और वो तो आता ही रहता है, प्रयास एवं भूल। आगे कहता है कि शिक्षा के अंदर इसका क्या योगदान है। जो आपने ये पढ़ा, अभी थ्योरी पढ़ी, इसका शिक्षा में क्या योगदान है, ठीक है ना, इसके एजुकेशन इम्प्लीकेशन कौन से हैं, अधिगम का क्या है भाई, हाँ जी, अधिगम का अन्तर्दृष्टि सिद्धांत समग्रता में विश्वास करता है और शिक्षण प्रक्रिया में जो समस्याएं आएंगी उनका क्या करेगा, समाधान करेगा भी। शिक्षण प्रक्रिया में जो समस्याएं आएंगी उनका समाधान करेगा। और यह है, इस सिद्धांत ने शिक्षा में सृजनात्मक यानी कि क्रिएटिव क्रियाकलापों को महत्व प्रदान किया। यह सिद्धांत जो रचनात्मक क्रिएटिव काम होंगे ना, उनके लिए बड़ा उपयोगी है। क्रो एवं क्रो तो कहते हैं ये सिद्धांत कला, साहित्य और संगीत का ज्ञान प्रदान करने के लिए लाभप्रद है। किसी को कोई कला, कोई आर्ट सीखनी हो, कोई संगीत सीखना हो या कोई साहित्य सीखना हो, ठीक है, लिटरेचर सीखना हो, तो उसके अंदर ये क्या है, ये उपयोगी है। क्या बात इसका आगे नहीं आया रजत? हाँ ठीक है, चलो कोई बात नहीं। फिर आगे क्या है कि ये बच्चे को समस्या का समाधान करने के एबल बनाता है। बच्चा जो है ना, ये देखो आ, किसी वजह से ये जो नोट्स है ये स्क्रीन पर नहीं लग पाया, कोई बात नहीं, मैं वैसे ही बता देती हूँ आपको, कोई दिक्कत नहीं है, एक आधा पॉइंट तो आप वैसे ही कर लोगे।
तो बच्चा जो कोई भी नई चीज सीखना चाहता है उसके लिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अध्यापक बच्चों को किसी विशेष ऐसी समस्या में रखकर उनके अंदर सूझ की कला उत्पन्न कर सकता है। जैसे अध्यापक है, वो बच्चे को कोई परिस्थिति में डाल दे भी तुम्हारे सामने ये समस्या आ गई, और फिर बत, वो उससे पूछे बताओ इसका हल बताओ, तो बच्चा उसका हल करने की कोशिश करेगा। अगर बच्चा नहीं कर पा रहा तो अध्यापक उसकी मदद कर सकता है, सहायता कर सकता है। तो शिक्षा के क्षेत्र में जब बच्चे को नया नया ज्ञान देना हो तो इनसाइड लर्निंग का बड़ा महत्व है, क्योंकि हमारी जो शिक्षा प्रक्रिया है वो हमें किस काबिल बनाती है कि हम अपनी समस्याओं का समाधान स्वयं ढूंढ सके। इसी काबिल बनाती है हमारी शिक्षा। जब बच्चे को समस्या का समाधान करना आ जाता है तो इसका मतलब उसकी शिक्षा सही दिशा में जा रही है, तो ठीक है ना, उसकी शिक्षा सही दिशा में जा रही है। तो सूझ का जो है वो दैनिक जीवन में भी बड़ा महत्व है। हम बड़ी से बड़ी समस्या को कई बार चुटकियों में हल कर देते हैं। कैसे? हमारी सूझ के द्वारा, हमारी बुद्धि के द्वारा, हमारी इनसाइड लर्निंग के द्वारा। तो आपका ये जो सोलह नंबर का क्वेश्चन है ये बड़ा अच्छा बन गया। पहले आप कोहलर के बारे में बताओगे और संज्ञानवादियों के बारे में, गेस्टाल्टिज्म के बारे में बताओगे। उसके बाद आप कहोगे सिद्धांत का ये ये नाम भी है। और सिद्धांत क्या है कि कई बार हम काम को खुद सीख लेते हैं, कई बार दूसरे को करते हुए सीखते हैं, लेकिन जब हम किसी बात को खुद करते हुए सीखते हैं अपनी बुद्धि के द्वारा, तो उसको अन्तर्दृष्टि का सिद्धांत यानी कि सूझ का सिद्धांत कहा जाता है। उसके बाद आप ये चार प्रयोग जो मैंने पहले बता दिए आप लिखोगे अपने जो आंसर शीट है उसके अंदर आपका पेपर होगा जब। फिर आप उसके अंदर क्या बताओगे कि ये सूझ का सिद्धांत है, इसकी विशेषताएं कौन कौन सी हैं, और विशेषताएं हमने इसकी बारह कर ली, बारह विशेषताएं हैं। अगर आप उनमें से आपको दस भी याद रह जाती है ना तो बहुत अच्छी बात है, दस कराओगे तो भी बढ़िया है। दस विशेषताएं लिख देना। उसके बाद इसका शिक्षा में क्या महत्व है और इसको प्रभावित कौन कौन से कारक करते हैं, बुद्धि करती है, ठीक है ना, और जो भी है आप देख लेना कि आपको मैंने सारा करवा ही दिया। और इसका शिक्षा में क्या महत्व है इसके बारे में भी आप इसको जान सकते हो। शिक्षा में इसका बड़ा महत्व है। एक अध्यापक को चाहिए कि बच्चे को समस्या समाधान करने के योग्य बनाए, क्योंकि बच्चे को समाज में रहना है, उसके सामने अनेकों समस्याएं आएंगी। और जब आप अध्यापक बच्चे को समस्या समाधान के योग्य बनाएगा ना तभी बात बनेगी, नहीं तो उसके एजुकेशन का कोई फायदा नहीं है। अगर वो जीवन में आई समस्याओं का हल ही नहीं कर पाता तो एजुकेशन का फायदा कैसे होगा भला। चलिए जी, अब आपका ये एक सोलह नंबर का बहुत बढ़िया क्वेश्चन तैयार हो गया। अगली क्लास में हम फिर मिलते हैं, एक नई थ्योरी के साथ मिलेंगे, क्योंकि जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया इसके दो लेक्चर और हैं और उसके बाद आपकी थर्ड यूनिट भी कंप्लीट हो जाएगी, फिर हम फोर्थ यूनिट को स्टार्ट करेंगे भी। क्लियर? चलिए जी, आप सभी का thank you, सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।